आज हम सिरोही के बहुत ही खूबसूरत पार्क में खड़े हैं। ये पार्क हमारे आदरणीय भाई साहब श्रीमान पंकज जी गांधी साहब का है। यही इनका निवास भी है, जो जिसको गंगाजलिया के नाम से इन्होंने विकसित किया है। गंगाजलिया एक कुआँ था यहाँ का काफ़ी, हालाँकि गंगाजलिया एक और बड़ा स्थान है सिरोही ज़िले में, एक तरह से महादेव का मंदिर है। लेकिन इस पार्क को बहुत खूबसूरती से विकसित किया है, या यूँ कहें कि करवाया है आदरणीय भाई साहब ने। आज हम इसके तह तक जाने का एक प्रयास कर रहे हैं। इस खूबसूरत पार्क को बनाने के कई चरण होते हैं। कोई भी कोई भी काम को करने के कई चरण होते हैं। सबसे पहले उसकी प्लानिंग होती है, फिर उसका पूरा नक्शा होता है और फिर उसका इम्प्लीमेंटेशन होता है। निश्चित रूप से इसका प्लानिंग करने वाले आर्किटेक्ट होंगे, काफ़ी अच्छा उन्होंने पूरे इसका ब्लूप्रिंट तैयार किया होगा। लेकिन उसके बाद असली काम शुरू होता है, इसको काम को करने वाले लोग। और उन करने वाले लोगों में आ, मेरे एक मित्र हैं अहमदाबाद के, जिनसे मेरा परिचय हुआ इस काम के बाद ही, आदरणीय किरीट भाई। और किरीट भाई जैसा आप बता रहे थे बहुत सालों से इस तरह के काम कर रहे हैं। मैं पहले किरीट भाई से बात करूं उससे पहले इसकी खूबसूरती को मैं दिखाना चाहूँगा। ये पहली बात तो ये कि ये मात्र कुछ सालों की मेहनत है, पहली बात। बहुत खूबसूरत है, स्विमिंग पूल से लेके, और अगर इसको पूरे को दिखाएं तो बहुत सिस्टमेटिक, जैसे ये है एक बैठने का स्थान है पूरा, मतलब एक पत्थर रखना और इनके बहुत सारे नाम, चूँकि अभी मैं किरीट भाई से बात कर रहा था तो इनको बहुत सारे सबके नाम भी आते हैं। किरीट भाई आज स्पेशल अपनी टीम के साथ आए हैं क्योंकि इनको देखिए एक जिम्मेदारी समझते हैं। ये पूरे लॉन को अगर हम देखें तो ये भी बहुत बड़ा लॉन है। इस लॉन के उस तरफ एक डेंस फॉरेस्ट बनाया है और इस बंगले के बंगले को इस तरह से इसको बनाया है कि यहाँ आने के बाद संपूर्ण रूप से शांति का अनुभव हो। इधर अगर हम देखें तो आम के और तमाम दूसरे फलदार वृक्ष हैं। किरीट भाई का स्वागत है। किरीट भाई से आज इसलिए बात करना ज़रूरी है कि इस तरह के काम आप कब से कर रहे हैं किरीट भाई?
जी सात आठ साल से।
सात आठ साल से। बहुत अच्छा। तो आपने ये इस तरह के तो बहुत सारे पार्क डेवलप किए होंगे।
हाँ बहुत किए हैं।
सबसे बड़ा पार्क आपका कितना आ, मतलब ये जैसे मैं लॉन देख रहा था तो लॉन में आपकी मस्ती है ऐसा मैंने देखा है आ, इसमें डिजाइनिंग और ये आ, तो
वो डिज़ाइन के हिसाब से होता है और बड़ा तो पचास हज़ार स्क्वायर फीट का भी लोन और पूरा हाँ और पूरा गार्डन इसके अगल बगल में जो ऐसा भी काम किया है जो आर्किटेक्ट के डिज़ाइन से होता है वो हिसाब से।
आपने बनाया है। ओ हो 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 हो। अच्छा अच्छा। वैसे आप आर्किटेक्ट का भी काम कर लेते हैं अगर आवश्यकता रहती है तो।
हाँ जी। हाँ जी।
और अगर कोई आर्किटेक्ट को ही से उसके पास है तो आप उसको
हाँ उसकी डिज़ाइन होती है तो अगर वो डिज़ाइन के हिसाब से भी बना सकते हैं और डिज़ाइन नहीं होती है तो अपने हिसाब से भी थोड़ा वो अच्छा दिख दिखाने का और बनाने का प्रयास करते हैं।
किरीट भाई ने एक दिन मेरे को बहुत अच्छी बात बताई थी। मैं इस पहाड़ी के बारे में बात कर रहा था तो किरीट भाई ने कहा कि इस पहाड़ी को भी हरा भरा किया जा सकता है और या यूँ कहें कि पहाड़ी में भी खूबसूरत बस एक पैसे की व्यवस्था होनी चाहिए। सिरोही में और बहुत सारी जगहों में पार्क के नाम पे बहुत सारी खाली जगह पड़ी है। मैं कई बार अपना संदेश भेजता हूँ और लोगों को क्या हम उन पार्कों को डेवलप नहीं कर सकते? ये एक बहुत बड़ा सवाल होता है। तो किरीट भाई, आप क्या संदेश देना चाहेंगे? ये जो वेस्ट ज़मीन पड़ी है, मैं एक उदाहरण के रूप में कहूँ, सिरोही का एक हाउसिंग बोर्ड है जहाँ पर पिछले तीस साल से, तीस साल बहुत बड़ी पीरियड होता है, उसमें बहुत बड़ा टाइम होता है।
हम्म हम्म। बहुत बड़ा टाइम होता है।
तीस साल पहले हाउसिंग बोर्ड जगह की बनावट हुई और उसमें नौ पार्कों की जगह छोड़ी। लेकिन दुर्भाग्य कहें, यहाँ कहीं पार्टी की बात नहीं हो रही। इस तीस साल में छः बार नगर परिषद, नगर पालिका की सरकारें बदली। आ, कई बार बीजेपी आई, कई बार कांग्रेस आई, कई नेता आए, कई पढ़े लिखे नेता आए, कई जोशीले नेता आए, पर दुर्भाग्य है कि उस नौ पार्कों की स्थिति वो की वो है, बल्कि लोगों ने कचरा डालना शुरू किया है। उसको कैसे डेवलप कर सकते हैं किरीट भाई, आप थोड़ा मार्गदर्शन।
उसको तो पहले कचरा हटा के हटाना चाहिए और थोड़ा बहुत प्लांटेशन जो बड़े ट्री होते हैं वो वगैरह लगाना चाहिए।
जी
अगर यहाँ बड़े ट्री है कोई आते जाते यहाँ बैठेगा तो थोड़ा जो बैठता है वही बोलेगा कि भाई यहाँ इधर कचरा मत डालो।
जी जी,
और और थोड़ा बहुत तो ये है कि समझो कि कोई आके यहाँ बैठा है तो उसको भी कभी एहसास होगा कि चलो मैं भी थोड़ा कोई और पेड़ लगाऊँ, कुछ अच्छा करके यहाँ दिखाऊँ तो धीरे धीरे अपने आप बढ़ेगा।
हाँ, यस यस यस, बिल्कुल, उसमें कुछ योगदान दूं।
जो गंदा है वो अपने हिसाब से थोड़ा सही होता जाएगा।
अगर सिरोही जिला के जो नगर परिषद है उन तक ये इस हम वीडियो के माध्यम से बात पहुंचाएंगे। वो आप जैसे किसी ठेकेदार को, कॉन्ट्रैक्टर को या इस बागवान को, मैं इस बागवान शब्द मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है आपके लिए, वो बागवान का मतलब है संपूर्ण जिम्मेदारी इस बगीचे की, तो वो ले तो आप उसको मेंटेन कर सकते हैं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद और आपने बहुत अच्छी बात कही।
जी thank.
और किरीट भाई को मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ और बहुत मेहनती हैं। पुनः पुनः शुभकामना, नमस्कार।